नमस्कार बंद्व गल आजी मोई अपनालकोर अगोट फिस्टोरीकेल पेग्राउन्ट अप इंडियान इविडियन्स एक्ट 1872 विखाय को बुले अलाईशु एखन एखन होरु आईण इंडियन इविडियन्स एक्ट 1872 अथवा अखमियात याग भारतियो हाट्खवाईन बुली को होई एखन टोटाल 11 सेप्टार अशे 167 सेक्शन अशे और केम इन्टो फोर्स बलबत होई फास्ट डे अफ सेप्टेम्बर 1872 पोड़ा ए तैरिकर पोड़ा भारत बर्खत भारत यो हाक्खवाईन अठर खोब भाहत्तूर बलबत होई आशे औरो ए आईन और जोरियते कोर्टो बिशार प्रक्रिया सोली आशे केने कोई हाक्खे बादी लवा होबो क्रोस एग्जामिनेशन करा होबो की की डोकुमेंट्स बाफेक्ट्स एड्मिर करा होबो इत्त्या दी दे कोहई तेन ते इनडियान इबिडियान्स एक्टो कोह ऊई शें को तिके भुग्त बोगि आढ़ा समी पक्खर अधिबक्तक्त हकल र हाधेक्ख प्रमान होनीबो आदालाते हाथक्ख प्रमान देखिबो देखार बिशात और भिशारख रायधान करिबो क्वेणी है इन रितिसे कोले जहतीया इंडियाद हाहन करी ते तीया हाहन भार ग्रहन करी हियोते देखिए हिसील्ट जहां इनडियादिसमयान हात्ख्वाईन प्रशलान है लेयल लिव इंदु हो कोले हो हाकां कोडिशिल इंडिया यत मुस्लिम होकोले हाकां कोडिशिल कोई थी कि हेई लिटी निइम्ली स्कें टीश PATK लेब Hmmm और बीटिस होकै यह तोवलोक लिगेंधों की इनगीलिष लोव इंग्यानश आशिल यह आईन्खन न इन्डियार भावे फिट नासिल, कमफर्टेबल नासिल, जार करने ही ओते अनुमान कोरिले जे भारत वर्खर भावे एक्षन सेपरेट इविटियान्स एक्ट एक्षन परनावन कोरी बोलागे, जार भावे बिटीश कोले, कोमिशनार अपोइंट कोरिले, to enact a new law for Indian Administration of Justice, that's why they enacted a law, the Indian Ebedience Act 1872 and for that purpose a Commissioner was appointed. For the first time 1868 Sir Henry Meney was made the chairman of the Commissioner. अटरुख अखस्टिशन उप सर्घन्री मेनिक शेर्मन पति दिया हुशिल, to enact a draft bill of Indian Ebedience Act. Lastly देखा कोल जे Sir Henry Meney जीतो draft पनाई से हेटो इंडियर काने suitable नहाल, जार काने Sir Henry Meney draft bill of Indian Ebedience एक्टो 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 काना हुशिल, एक्टो रिजट काना हुशिल, इन नेक्स ताम प्रभष ती हमारत 1870, Sir James Stephenor दाइक्टो दिया हुशिल, इंडियन इविडियन्स एक्ट रेखन बना बलाई तरफ बिसद ऐटीन्स शार जम्स स्टिफने बिल खन बनाले अरो है बिल खन रिफर्टो दा स्लेट कोमिटी स्लेट कोमिटी असलोई पुठिया हल बिल खन तरफ पिसद अरो है बिल्टो अपनार है बिल्टो अपनार सापमिट कोहल काउंचिल अम्दा गोबर्नोर जेनरल अप इंडिया ओन थार्टी फस्ट मार्स 1871 अटरखो एकात्टूर शनोर एक्टिर्स मार्शोथ सार जम्स स्टिफने बनावा इंडियन इविडियन्स बिल खन काउंचिल अप गोबर्नोर जेनरल अप इंडिया अपनार दाखिल खड़ा हल अरो काउंचिल अप गोबर्नोर जेनरल अप इंडिया हेखन साय किसमान अमेंडमेन कोरिले किसमान हंगोदन कोरिले अरो हंगोदन कोरिले अरो हंगोदन कोरिले रिपोर्ट दाखिल कोरिले 13th January 1872 रिपोर्ट जारी करिले औरु रिकोमेंडेट टू पास्थ दा बिल औरु आइन खन उत्थापन बिल खन उत्थापन करिवर करने हनमत्ति प्रदान करिले जार करने विफोर्ट दा मेजेस्ट्री आप बिर्टीश हेखन उत्थापन करा हल अरु मेजेस्ट्री ये हनमत्ति प्रदान करिले 15th March 1872 प्रदान करिले आरु आइन खन पास्थवय गल अरु इंडियान इबिडियन्स आच 1872 टो फास्थ दे अप सेप्टेम्बर 1872 परा बलाबध होई थाकील बर्तो मनिव ए आइन खन इंडिया बलाबध होई आसे खुबए पोपुलार आइन याते अगोते ही कोई सु टोटाल सेक्शन आसे आपना 167 सेक्शन सेप्टार आसे 11 आरु डेट अप डेट अफ इन फोर्स अपना फास्ट दे अप सेप्टेम्बर फास्ट दे अप सेप्टेम्बर 1872 एटो कॉंपिटेटिव एक्जाम मत आहें खोबे दर कारी क्योंति कि मोई आजी आपना लोगर आगोत इंटरक्टोरी पार्ट आप इंडियान इविडियन्स एक्ट 1872 मोई एक्स्प्लेइन कुरिलू जो दी वीडियो आपना लोगर भा तेनवाट